राधे राधे दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, फाल्गुन पूर्णिमा पर होलिका दहन का पर्व मनाया जाता है। इस बार होलिका दहन का पर्व 7 मार्च को है और 8 मार्च को रंग वाली होली खेली जाएगी। इस बार ग्रह नक्षत्रों की विशेष स्थिति होने की वजह से होली पर कई दिव्य संयोग बन रहे हैं। होली का हमारे धर्म शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार महाशिवरात्रि, नवरात्रि और दीपावली की तरह ही होली की रात्रि का भी विशेष महत्व होता है। होली की रात्रि को किए गए पूजन और उपाय अन्य दिनों की अपेक्षा कई गुना अधिक पुण्य फल प्रदान करते हैं और जल्द ही सिद्ध हो जाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको होली पर बन रहे इन दिव्य और दुर्लभ संयोग में करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा से वर्षों से चली आ रही गरीबी भी दूर हो जाती है। धन की हानि नहीं होती, धन का लाभ होता है, व्यापार में भी वृद्धि होती है। धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और धन धान्य की भी कोई कमी नहीं रहती। तो आइए दोस्तों, जानते हैं क्या है यह उपाय। प्राचीन काल से ही धन के महत्व को बताया गया है। आप भी पैसे के महत्व को भली भांति समझते हैं। धन संबंधी सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए किसी को भी कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। साथ ही धन की देवी माँ लक्ष्मी की भी कृपा बहुत ही आवश्यक होती है। जब हमारे घर में नेगेटिविटी का वास हो जाता है तो हर तरफ से परेशानियां आने लगती हैं, बना बनाया काम भी बिगड़ने लगता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप इस उपाय को अवश्य ही करें। घर का दरवाजा घर का चेहरा होता है। माना जाता है कि नकारात्मक ऊर्जा, दुख, परेशानी, बुरी नजर सब दरवाजे से ही घर के अंदर आते हैं। दरवाजे से ही घर के बाहर से सभी लोग घर के अंदर आते हैं, जो अपने साथ कई नकारात्मक ऊर्जाएं लेकर आते हैं। जिन लोगों की नज़र बुरी होती है वह भी दरवाजे से ही घर के अंदर आते हैं और उनकी बुरी नज़र हमारे घर परिवार पर लग जाती है। जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा होती है वहाँ लड़ाई झगड़े होते हैं, अशांति का माहौल रहता है, दुख बीमारी रहती है और ऐसे घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो और धन संबंधी कोई भी समस्या ना हो, तो आप आज के दिन अपने घर के सभी कमरों के बाहर मुख्य दरवाजे पर पायदान के नीचे एक फिटकरी का टुकड़ा रखें। फिटकरी का ज्योतिषीय रूप से बड़ा महत्व होता है।
फिटकरी नेगेटिव एनर्जी की मैग्नेट होती है। यह अपने अंदर सभी नेगेटिव एनर्जी कष्टों को समा लेती है। फिटकरी जीवन के कष्टों को दूर करने में बड़ी सहायक होती है। तो आइए जानते हैं कि कैसे रखें फिटकरी। इसके लिए आप एक फिटकरी का टुकड़ा लें, उसे पीस लें। अब इस पिसी हुई फिटकरी को एक सफ़ेद कपड़े में पतली सी परत करके रख दें और आठ गांठ लगा दें। अब इस फिटकरी के कपड़े को आप अपने घर के मेन गेट के पायदान के नीचे रख दें। इस तरह फिटकरी आप अपने घर के सभी दरवाज़ों के पायदान के नीचे रखें, लेकिन अगर आप सभी कमरों के दरवाज़ों पर पायदान नहीं रखते हैं तो आप उन सभी दरवाज़ों पर फिटकरी अवश्य ही रखें जो घर से बाहर के हों, जैसे छत का दरवाज़ा होता है, बालकनी का होता है, जो भी आपके इस तरह के दरवाजे हैं। आपके घर पे अगर दो दरवाजे हैं तो सभी दरवाज़ों पर आपको इस तरह से पायदान के नीचे फिटकरी रख देनी है। इस तरह फिटकरी रखने से जब कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके किसी भी दरवाजे से घर के अंदर प्रवेश करना चाहेगी तो वह फिटकरी में समा जाएगी, या कोई भी व्यक्ति नकारात्मक ऊर्जा लेकर आपके घर के अंदर आएगा तो वह पायदान पर पैर रखेगा और इससे उसमें से सारी नकारात्मक ऊर्जा उस फिटकरी में चली जाएंगी और घर में कोई भी नकारात्मक ऊर्जा, परेशानी प्रवेश नहीं कर पाएगी। ऐसा करने से घर में कभी भी गरीबी नहीं आएगी, साथ ही नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा और जिस घर में सकारात्मक ऊर्जा होती है वहाँ लड़ाई झगड़े नहीं होते, बीमारियाँ नहीं होती और जिस घर में लड़ाई झगड़े नहीं होते, सुख रहता है, वहाँ पर माँ लक्ष्मी का वास होता है और घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। ध्यान रखें, हर पूर्णिमा पर नई फिटकरी लेकर उसे पीसकर कपड़े में बांधकर पायदान के नीचे रख दें और पुरानी फिटकरी को हटा दें, क्योंकि ज़्यादा लंबे समय तक फिटकरी काम नहीं करती, इसलिए फिटकरी को बदलते रहना चाहिए। घर के मुख्य दरवाजे पर कोई पवित्र चिन्ह भी लगाने चाहिए, जैसे कि ओम, श्री गणेश, स्वास्तिक, शुभ लाभ आदि। ऐसा करने से घर पर सभी देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है और बुरी नजर से घर की रक्षा होती है। चिन्ह बनाने के लिए लाल या केसरिया रंग के सिंदूर का प्रयोग करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। इन शुभ चिन्हों में सबसे ज्यादा शुभ होता है स्वास्तिक का चिन्ह। गणेश पुराण के अनुसार स्वास्तिक को भगवान श्री गणेश का रूप माना जाता है। स्वास्तिक को माँ लक्ष्मी का रूप भी माना जाता है।
मान्यता है कि जिस घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह होता है, उस घर की भगवान श्री गणेश रक्षा करते हैं। उस घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है और नकारात्मक ऊर्जा घर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती। घर के मेन गेट के बाहर ऊपर की ओर बंधन बार भी लगाना चाहिए। बंधन बार अशोक के वृक्ष की पत्तियों से बनाई जाए तो बहुत शुभ रहती है या आम के पत्ते से भी बना सकते हैं। अशोक के पत्ते घर में नेगेटिव एनर्जी को आने से रोकते हैं। अगर ऐसा ना कर सके तो बाजार में मिलने वाले बंधन बार भी लगा सकते हैं। इसके अलावा मुख्य द्वार पर घर के अंदर की ओर वास्तु के पवित्र तीन सिक्के लटकाने चाहिए। इन सिक्कों को भी बहुत शुभ माना जाता है। घर में सुख समृद्धि के लिए और माँ लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करने के लिए भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। घर के दरवाजे टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। घर के दरवाजे खोलते या बंद करते समय आवाज नहीं करनी चाहिए। आवाज करने वाले दरवाजे अशुभ माने जाते हैं। माना जाता है कि ऐसे दरवाजे नकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। घर के मुख्य दरवाजे के आसपास किसी भी तरह का कचरा कबाड़ा इकट्ठा नहीं करना चाहिए। कचरे का डिब्बा भी घर के मुख्य दरवाजे के पास भूलकर भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि यह चीजें भी नकारात्मक ऊर्जा को, दुख परेशानी को अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है। जिस घर के दरवाजे पर कचरा या कूड़ा करकट या कोई भी भारी सामान या कबाड़ होता है, उस घर में मां लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती और गंदगी दरवाजे पर रखने से हवा के साथ घर के अंदर इन्फेक्शन भी आते हैं, जो रोगों को बढ़ाते हैं। घर के मुख्य दरवाजे को हमेशा साफ रखें और दरवाजे को कभी भी पैर से खोलना या बंद करना नहीं चाहिए। ऐसा करना भी अशुभ माना जाता है। दोस्तों, घर के मुख्य द्वार पर भगवान श्री गणेश की प्रतिमा लगाना बहुत शुभ होता है। कहते हैं जिस द्वार पर भगवान श्री गणेश होते हैं उस घर में कभी किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती। भगवान श्री गणेश की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। लेकिन घर के मुख्य द्वार पर बाहर की तरफ भगवान श्री गणेश की प्रतिमा या तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री गणेश की कमर में दरिद्रता का वास होता है और मुख में सुख समृद्धि का वास होता है। अगर बाहर की तरफ तस्वीर लगाई जाएगी तो घर की तरफ भगवान श्री गणेश की कमर होगी, जिससे घर में गरीबी आएगी।
इसलिए भगवान श्री गणेश की प्रतिमा या तस्वीर आप अपने घर के अंदर की तरफ से मुख्य द्वार पर लगा सकते हैं। अगर पहले से बाहर की तरफ से प्रतिमा या तस्वीर लगाई हुई है और उसे आप हटा नहीं सकते तो आप अपने घर पर अंदर की तरफ से मुख्य द्वार पर एक और तस्वीर लगा दें। इससे भगवान श्री गणेश की कमर आपके घर की तरफ नहीं होगी। घर की तरफ भी भगवान श्री गणेश का मुख हो जाएगा। इससे दोष दूर होगा और भगवान श्री गणेश की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.